नमस्कार दोस्तों, आज मैं हाजिर हूँ एक बड़ी हेल्दी रेसिपी के साथ। आज मैं बनाऊंगी उपमा, बहुत कम तेल घी के साथ और बहुत सारी सब्जियों के साथ। ये बहुत ही हेल्दी बनकर तैयार होगा और खाने में इसका टेस्ट लाजवाब है। तो स्वागत है आपका अपने channel homemade recipe by Sunita Singh पर। आइए आज बनाते हैं सबका पसंदीदा हेल्दी, स्वादिष्ट और वेट लॉस में मदद करने वाला vegetable upma. Vegetable upma बनाने के लिए सबसे पहले हमने ये एक बॉल ड्राई रोस्टेड सूजी ली है। दोस्तों, जब भी मैं सूजी मार्केट से लाती हूँ उसे छान कर कढ़ाई में या माइक्रोवेव में ड्राई रोस्ट करके स्टोर कर लेती हूँ, तो काफ़ी दिन तक चलती है। ये मोटी सूजी है, वज़न में 250 ग्राम है। इसके साथ में मैंने ये सब्जी ली है, ये आधा कटोरी blanch beans ली हैं, ये दो छोटी छोटी गाजर थी उनको बारीक कट करके ले लिया है। ये आधा कटोरी sweet corn है और ये आधा कटोरी फ्रोजन मटर है। आपके घर में और भी सब्जियां हैं तो उन्हें आप ले सकते हैं, जो पसंद नहीं उसे स्किप कर सकते हैं। साथ में ये आधा कटोरी मैंने मूँगफली ली है और ये चौथाई कटोरी यानी कि दो टेबल स्पून मैंने काजू के टुकड़े लिए हैं, दो बारीक कट के हरी मिर्च ले लूँगी और एक नींबू। अब कढ़ाई में मैंने एक टेबल स्पून ऑयल डाला है। ऑयल हल्का गर्म होने पर मूँगफली के दाने डाल देंगे और इन्हें धीमी फ्लेम पर रोस्ट होने तक धीमी फ्लेम पर इसी तरीके से हम रोस्ट करेंगे। लगातार चलाते रहेंगे, तेज़ फ्लेम नहीं करेंगे वरना ऊपर से जल जाते हैं, अंदर से कच्चे रह जाते हैं तो क्रिस्पी नहीं बनते हैं। आप देख सकते हैं इन्होंने हल्का सा कलर चेंज कर दिया। बस इस समय हम जो काजू लिए हैं उनको डाल देंगे और इन्हें भी धीमी फ्लेम पर रोस्ट करेंगे। जब तक काजू भुनेंगे तो हमारी मूंगफली भी पूर्ण तरह से भुन जाएंगी। आप देख सकते हैं काजू का कलर चेंज हो गया और मूंगफली का जो छिलका ऊपर से फटने लगा है, ये भुनकर अच्छे से तैयार है। इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं हमने काजू मूंगफली को फ्राई करके निकाल लिया। उसी तेल में अब एक चम्मच राई डालेंगे, छोटी राई है। ये क्रेकल होते समय उछलती बहुत है तो हम इसे ढक करके क्रेकल होने देंगे। आप देख सकते हैं आप इसमें से आवाज़ आना बंद हो गई है तो हम लिड हटाएंगे। अब इसमें थोड़ी सी मैं हींग डाल दूँगी। दो हरी मिर्च को थोड़ा बड़ा कट करेंगे ताकि जिसे नहीं खाना है वो निकाल देंगे और इन्हें हल्का सा मिला लेंगे, इन्हें जलाना नहीं है। अब इसमें हम गाजर डाल देंगे और साथ में blanch beans डाल देंगे, sweet corn डाल देंगे और फ्रोज़न मटर भी डाल देंगे और इसे लगातार चलाते हुए एक मिनट के लिए भून लेंगे ताकि इनमें तड़के का फ्लेवर अच्छी तरह से आ जाए। तो आप देख सकते हैं हमने सभी सब्जियों को धीमे फ्लेम पर एक से डेढ़ मिनट तक इन्हें भून लिया है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो स्वाद के अनुसार एक चम्मच नमक डाल देंगे, चौथाई चम्मच काला नमक, इससे टेस्ट बढ़ जाता है। और चौथाई चम्मच मिर्च डालेंगे क्योंकि उपमा में मिर्च ज़्यादा नहीं डलती हैं। साथ में एक चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे। अब इसे मसालों के साथ धीमे फ्लेम पर लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट इसी तरीके से हम इसे भूनेंगे। ऐसा करने से मसाले के साथ जब हमारी सब्जियां भुनेंगी तो टेस्ट इनका बड़ा ही उभर कर आएगा। यही छोटी छोटी बातें हमें उपमा बनाते समय ध्यान रखनी होती हैं।
अब देखिए सब्ज़ी मसाले के साथ अच्छे से भुन गई, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब जितनी हमने सूजी ली थी उसका चार गुना, वैसे तो तीन गुना पानी डालते हैं, लेकिन हमारी सूजी बहुत मोटी है तो हमने एक बॉल सूजी ली थी तो चार बॉल पानी को बॉईल करके डाला है और इसे थोड़ा सा चला देंगे और इसमें उबाल आने देंगे। बॉईल करके पानी डालने से बहुत जल्दी उपमा बनकर तैयार होता है। आप देख सकते हैं पानी डालते के साथ ही कुछ सेकंड्स में ही इसमें उबाल आ गया है। गैस की फ्लेम हम धीमी कर लेंगे। अब जो ड्राई रोस्टेड भुनी हुई हमने सूजी ली है उसे इस तरीके से डालेंगे, थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और करछी से इसे मिलाते जाएंगे। एक साथ डालने से इसमें लम्स पड़ जाते हैं और वो आखिर तक लम्स ख़त्म नहीं होते हैं। इस तरह थोड़ा थोड़ा सूजी डालते जाइएगा और मिलाते जाइएगा। ऐसा करने से बिल्कुल भी लम्स नहीं पड़ेंगे और हमारा उपमा बड़ा ही खिला खिला बन करके तैयार होगा। तो मैंने पूरी सूजी को डाल दिया है। फ्लेम अभी हमें एंड तक धीमी ही रखनी है, इसे लगातार चलाते रहेंगे। देखिए एक मिनट के अंदर अंदर ये गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया। बस इस स्टेज पर जो हमने नींबू लिया था उसका रस निकाल कर उसे डाल देंगे। इसे भी अच्छी तरह से मिलाते हुए धीमी फ्लेम पर इसी तरह लगातार चलाते हुए पकाते रहेंगे। देखिए टोटल दो मिनट हुए हमें पानी डाले हुए और इसने गाढ़ा होना स्टार्ट कर दिया है। बस इस स्टेज पर इसके टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए मैं ये एक टेबल स्पून देसी घी यानी pure ghee डालूंगी। ये मेल्टेड देसी घी है। यदि आपका घी थोड़ा सा हार्ड है तो आधा चम्मच ही डालें, बाकी आपके टेस्ट पर डिपेंड करता है जितना भी आप डालना चाहें। लेकिन कहते हैं ना स्वाद के हद सेहत तक, तो कम ही घी का इस्तेमाल करिए। तो मैंने इसमें एक टेबल स्पून डाल दिया। धीमी फ्लेम करके अब इसे एक से डेढ़ मिनट ढक करके पकने दूंगी। उपमा को ढककर पकते हुए डेढ़ मिनट हो गया। आइए दिखाती हूँ। देखिए उपमा हमारा बिल्कुल खिला खिला बन करके तैयार हुआ। इस स्टेज पर जो मैंने मूंगफली और काजू को फ्राई करके रखा था उनमें से कुछ डाल दूंगी, कुछ मैं इन्हें बचा लूँगी ताकि उसे गार्निशिंग में इस्तेमाल कर सकूँ और इसे अच्छे से मिला लूँगी। अब आप देख सकते हैं हमारे उपमा ने जो है कढ़ाई को छोड़ना भी स्टार्ट कर दिया है। ये अच्छी तरह से बन करके तैयार हो गया है। अब जिस बॉल में मैंने सूजी ली थी उसी में उपमा डाल करके सेट करके प्लेट में निकाल लिया है। ऊपर से फ्राई की हुई मूंगफली, काजू और मिर्च से इसे गार्निश कर लिया है। आइए दिखाती हूँ आपको। देखिए कितना सुपर सॉफ्ट और खिला खिला हमारा vegetable upma बन करके तैयार हुआ है। वाह, टेस्ट तो इसका बड़ा ही लाजवाब है। दोस्तों आज मैंने उपमा को लंच में बनाया है और उस एक बॉल सूजी से चार बॉल भर के उपमा तैयार हुआ। ये इजीली चार लोग खा सकते हैं। साथ में तोरे की सब्ज़ी है और ये खरबूजे की छिलके की सब्ज़ी है। ये फाइबर युक्त होती है तो मैं अक्सर इसे बनाती रहती हूँ। इसकी रेसिपी लास्ट वीक दी है मैंने। साथ में प्रोटीन में हमने दही लिया है और इन सबको आप खाइएगा। ये थाली अपने आप में कंप्लीट लंच बन करके तैयार हुआ है। तो दोस्तों अब आप नाश्ता क्या, लंच, डिनर में भी उपमा बनाकर खा सकते हैं। साथ में सब्जी लीजिए, दही लीजिए, तो ये कंप्लीट मील हो जाता है। तो बनाइएगा और बताइएगा आपको मेरी वेजिटेबल उपमा की रेसिपी कैसी लगी। यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचें। Thanks for watching. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।